Good morning. Stock update for the day. Today is 17th August 2022. Welcome to sanjibfintech. आज जो stock के बारे में आप लोगों को बताएंगे उसका नाम है L&T Finance Holding Limited. Stock trading at 77.80. Market cap है ऑलमोस्ट ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ के आसपास। शेयर का अभी जो बुक वैल्यू है 81 के आसपास है। जो शेयर है वो काफ़ी बेहतरीन कंपनी है, बुक वैल्यू के नीचे में चल रहा है इसका करंट इसका करंट मार्केट प्राइस, तो उसी हिसाब से इन्वेस्टमेंट का व्यू के हिसाब से आप उसका टारगेट रख सकते हैं। फ्रेंड्स, इसका जो डिविडेंड यील्ड है पॉइंट सिक्स फाइव परसेंट के आसपास, फेस वैल्यू दस रुपये का, बहुत ही फिनोमिनल कंपनी है। तो और ज़्यादा जानकारी के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल जिसका नाम है sanjibfintech। फ्रेंड्स, अगर इसका डिटेल्स में आएंगे तो कंपनी ऑफर करते हैं different kind of NBFC product like non banking finance corporation का अंडर में कंपनी लिस्टेड है। Two wheeler finance, farm equipment finance, micro loan, consumer loan, home loan, loan against property जिसको लैब बोलते हैं हम लोग, फिर real estate financing loan, infra loan और इंफ्रा डेट फंड में भी इसका बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेशन है। ये company Reserve Bank of India के अंदर रजिस्टर्ड है, जिसका मेन प्रोमोटर ग्रुप है और मेन कंपनी है, मदर कंपनी है L&T, Larsen and Toubro, आप जानते हैं। फ्रेंड्स, l&thf के बारे में आ, बताएंगे तो सबसे ज़्यादा आपको जो लगेगा वो आपका बहुत अच्छा प्रोमोटर ग्रुप में है, वो आपका सबसे बेस्ट पॉइंट है। इसके अलावा ये सब्सिडरी है, कंपनी तो है l&t के साथ, उसका जिसका स्टेक है sixty three percent, sixty three point five percent के आसपास। इसके बाद वाला भी और ज़्यादा इसका पेरेंट कंपनी का वेटेज है, वो दूसरा कंपनी के पास इतना वेटेज है नहीं। फ्रेंड्स, इसका डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो है, जो टू व्हीलर में इसका ट्वेल्व परसेंट के करीब आता है, माइक्रो लोन में तेरह परसेंट और आपका लो होम लोन में है बारह परसेंट के आसपास, कंज्यूमर लोन में है वन परसेंट के आसपास। बैलेंस है loan and wholesale segment of real estate financing and infrastructure में फोर्टीन परसेंट थर्टी परसेंट है रिस्पेक्टिवली। इंफ्रास्ट्रक्चर देखेंगे तो बहुत अच्छा कंपनी के अंदर ये है, जिसका 197 ब्रांचेस के आसपास है। Thirteen ninety five micro loans Meeting centres are there in L N T finance. ग्यारह लाख प्लस कस्टमर है जो बहुत ही अच्छा एक एम्प्लॉय बेस्ड है, जिसका टोटल एम्प्लॉय बेस्ड है लगभग साढ़े बाईस हज़ार के करीब। बिजनेस सेगमेंट में बहुत अच्छा ये पार्टिसिपेंट रखता है और सबसे ज़्यादा है जो चीज़ है वो है कि एच एस बी जी को इसने इसका म्यूचुअल फंड बेच दिया, हंड्रेड परसेंट इक्विटी शेयर को ये बेच दिया और रेगुलेटरी अप्रूवल में अभी ऑलरेडी पेंडिंग है। ऑलरेडी जो लोग म्यूचुअल फंड्स के साथ जुड़ा है वो जानते हैं कि L N T mutual funds का भी एच एस बी सी के साथ उसका मर्ज हो जाएगा, मतलब ये जो लॉस मेकिंग कंपनी है रख नहीं रहा है, तो उसी हिसाब से बहुत है, माने बहुत अच्छा अट्रैक्टिव कंपनी है। और इसका देखेंगे तो ये stock पी चल रहा है 97 बुक वैल्यू के आसपास, बहुत अच्छा ये एक प्लस पॉइंट है। जो लोग कर सकते हैं फिनेंशियली जो दूसरा कंपनी है उसके कंपेयर करेंगे तो ये बहुत बहुत अच्छा जगह पे है। सत्रह का पीई में अभी चल रहा है। बजाज फाइनेंस 51 के आसपास पीई चल रहा है, बजाज फिनसर्व भी 50 के आसपास, S B I card 46 के आसपास, चोलामंडलम 27, तो उस हिसाब से देखा जाएगा कभी सस्ता पीई है। और सेकेंडली इसका जो रेवेन्यू ग्रोथ है वो भी बहुत अच्छा है। Net profit five ninety four crore, sorry five forty nine के करोड़ के आसपास टू थाउजेंड नाइनटीन में, जो 22 तक आते आते इसका दो सौ बासठ करोड़ का इसका थोड़ा म्यूचुअल फंड बिजनेस के हिसाब से लॉसेस हुआ है। तो बोल सकता है कि कंपनी रीस्ट्रक्चर कर रहा है, उसी हिसाब से हम बोल रहे हैं अच्छा कंपनी के साथ में जा सकता है। टीटीएम ट्रेलिंग पे पी जो दिख रहा है माइनस में दिख रहा है, लेकिन इसका जो टेक्निकल सब चार्ट्स है वो चार्ट्स बहुत अच्छा है, रिजर्व है वो रिजर्व बहुत अच्छा है, रिजर्व कंपनी ने बहुत बढ़िया किया है। अभी थोड़ा सा चार्ट पैटर्न में आएंगे तो देखेंगे कि देखिए ये जो एक डाउनवर्ड जो ट्रेंड है, डाउनवर्ड ट्रेंड में चल रहा था, ये जो हम दिए हैं। उसके बाद क्या किया, इसके बाद डाउनवर्ड जो स्लॉप है इसको यहाँ पे जाके ये ब्रेकआउट हुआ है। देखिए ये जो पॉइंट है इसमें जाके वो वाला ब्रेक हुआ है। तो मेरे को लगता है कि ये चार्ट जो पैटर्न है वो काफ़ी अट्रैक्टिव पैटर्न है। जो पैटर्न के हिसाब से हम लोग देख रहे हैं तो उसी हिसाब से ये पैटर्न को आप ब्रेकआउट पैटर्न मान के चल सकते हैं। उसके साथ साथ आप इसका थोड़ा हम इसका ये करेंगे, अगर 200 डी एम आई के भी देखेंगे तो इतना पास आके बैठता है जो है आपका सेवेंटी सेवन के आसपास। तो मेरे को इस लगता है इसी हिसाब से इसी लेवल से stock इतना दूर तक ये जा सकता है। देखिए लास्ट टाइम भी यहाँ पे आके ये सस्टेनेबल किया था, एक दिन में भी ये stock इसी लेवल से मोटा मोटी यही लेवल पे किया था। तो मेरे हिसाब से लग रहा है कि पाँच से पंद्रह दिन के अंदर ये stock इतना देर दूरी तय कर सकते हैं। सेकेंडली इसका और एक चीज़ देखिए, जो आर एस आई है काफ़ी अट्रैक्टिव है, थोड़ा सा बड़ा करके भी दिखाएंगे तो आपको समझ में आए आएगा कि ये लगभग एट सिक्सटी के आसपास यहाँ पे जाके ये थोड़ा बुलिशनेस जाने का कोशिश कर रहा है। अगर यहाँ से थोड़ा सा ये ब्रेक करता है तो यहाँ से और ऊपर जाने का ये क्षमता रखते हैं।
तो फ्रेंड्स बेसिकली इसका आरएसआई भी मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है, इसका मैकडी भी बहुत अच्छा है, जो थोड़ा हम यहाँ पे दिखाने का कोशिश किए तो उसी हिसाब से इसका आप मान सकते हैं कि यहाँ से बुलिश पैटर्न बना हुआ है। सेकेंडली और एक चीज़ हम दिखाने का कोशिश करेंगे, देखिए ये जो सपोर्ट बना रहा है ना, ये जो सपोर्ट, ये सपोर्ट देखिए इसी लाइन के हिसाब से तोड़ा नहीं है, तो इसका जो स्टॉप लॉस है वो 74 के आसपास बैठेगा, जिसका ये जो ये जो लेवल है ये 74, 74 के आसपास आके बैठेगा। तो जिसका रेड कलर में स्टॉप लॉस का हम लाइन देते चाहे तो उसमें आपको एग्जैक्टली समझ में आ जाएगा क्या हम बोलने का कोशिश कर रहे हैं। तो देखिए इसके पास, इसके बाद मेरे को जो लगता है कि ये जो पैटर्न है, पैटर्न के बीच में ये जो ब्रेकआउट है, ब्रेकआउट में इसमें ऊपर में जा, जा सकता है, क्योंकि ये जो पैटर्न आप देख रहे हैं, एक नीचे वाला एक सपोर्ट लाइन ड्रॉ किए और ऊपर वाला में एक जो सपोर्ट लाइन ड्रॉ किए, तो इसके ऊपर जैसी ही stock चलना स्टार्ट होगा, हम यही लेवल बोलने का कोशिश कर रहे हैं। आप ध्यान से देखिएगा दोस्तों कि ये जो लेवल है इसके लेवल ऊपर में चलने से ही फटक से शेयर इतना तक जाना एकदम तय लग रहा है मेरे को। तो उसी हिसाब से हम आपको ये व्यू देने का कोशिश किया। फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगता है तो ज़रूर अपना फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। हो सकता है कि मेरा बोलने में थोड़ा सा आपको लगा कि ये stock खरीद ले और बहुत प्रॉफिट कमाए। दोस्तों बिल्कुल ही नहीं, आप मैं मेरा व्यू दिया हूँ, आप लोग अपना जो फिनेंशियल सलाहकार है उससे बात करिए। लेकिन हाँ, मेरे को ये लगता है कि यहाँ से stock में बहुत ज़्यादा मोमेंटम आ सकता है, क्योंकि लास्ट चार पाँच दिन जो हम लोग को, आप लोगों को जो हम stock रिकमेंडेड किए हैं या बाई व्यू दिए हैं, आप परचेस किए कि नहीं वो आपका ऊपर निर्भर है, लेकिन वो शेयर में ज़रूर तेज़ी आ रहा है। तो ये सब जो पैटर्न है, ये सब जो चीज़ ये बहुत खोज खोज के निकाला जा सकता है, मतलब निकालता हूँ बेसिकली। तो अगर आप भी ट्राई करेंगे तो आपको भी ये इस तरीके का बहुत सारा ज्ञान मिल सकता है। होप कि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगने से बहुत मेहनत वाला चीज़ है दोस्तों, तो प्लीज़ मेरा चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल बटन में ज़रूर हिट कीजिएगा, जो नया नया नेक्स्ट दिन में जो अच्छा अच्छा जो वीडियो है वो आपके पास हम लेके आ सके। तो फॉर द टाइम बीइंग इतना ही आज के लिए। Thank you so much for watching my video. आप अच्छा रहिए, खुश रहिए। stock market में डिसिप्लिन वाइज आप इसमें इन्वेस्टमेंट करिएगा। Thank you so much.